Hello friends, welcome to my channel delicious recipes by Arti में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं ऐसी एक चटपटी सब्जी, ऐसी टेस्ट में लाजवाब सब्जी जो कि हम व्रत में खाएंगे, बिना लहसुन प्याज के उसको बनाएंगे। जिसके लिए मैंने लिया है 200 ग्राम परवल, 2 से 3 उबले हुए आलू, धनिया, 2 से 3 टमाटर, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, 2 लौंग, 2 सफ़ेद इलायची, 4 से 5 नग काली मिर्च और एक छोटा सा टुकड़ा जावित्री का, 1 इंच टुकड़ा अदरक का, 2 हरी मिर्च। तो अब इस सब्जी को बनाने के लिए हम सबसे पहले एक कटोरी में 50 एम एल पानी लेंगे और उसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी डालेंगे। फिर उसमें हम टेस्ट के अनुसार मिर्ची डालेंगे और एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद के अनुसार उसमें हम नमक डालेंगे। नमक आप कोई भी डाल सकते हैं, आप व्रत वाला भी डाल सकते हैं। और जैसे एक टाइम नियम होता है भोजन करने का तो उसमें नॉर्मल नमक भी चलता है। तो इसको अब हम मिक्स करके पानी में और ढक के रख देंगे। तो तब तक हम करते हैं अपनी बाकी की तैयारी। मैंने कढ़ाई में 2 से 3 बड़े चम्मच तेल डाला है। तेल आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, आप देसी घी में भी बना सकते हैं इसको। सरसों का तेल व्रत में कई लोग अवॉइड करते हैं, इसलिए मैं इसको रिफाइंड में बना रही हूँ। और उसमें मैं अपने कटे हुए स्लाइस किए हुए परवल डालकर शैलो फ्राई करूँगी। इसको हम बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं बनाएंगे, डीप फ्राई नहीं करेंगे, खाली शैलो फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, परवल बहुत ही आ, अच्छी सब्जी है जो कि हमारे लिए, शरीर के लिए बहुत लाभदायक है। ये हमारे डाइजेशन को ठीक करता है, हमारा ब्लड प्योरीफाई करता है, ब्लड शुगर और कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है। तो इतनी फ़ायदेमंद सब्ज़ी को हम क्यों छोड़ें, इसे हमें हफ्ते में एक दिन ज़रूर खाना चाहिए। तो देखिए, अब हमारा परवल शैलो फ्राई हो चुका है। मैं उसको एक प्लेट में निकाल लूँगी। थोड़ा सा दबाते हुए उसको, जो उसमें एक्स्ट्रा तेल होगा वो कढ़ाई में ही रह जाएगा। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनकर ये तैयार होती है और सभी को पसंद आती है। अब उसी तेल में मैं अपने उबले हुए आलू को भी उसी तरह शैलो फ्राई कर लूँगी। अब इसमें मैं और तेल नहीं ऐड करूँगी, मैं इसी को कढ़ाई में ऐसे ही भून लूँगी। देखिए, अब आलू भी मेरा भुन चुका है। अब मैं इसको भी प्लेट में निकाल लूँगी।
अब उसी कढ़ाई में मैं डेढ़ से दो चम्मच तेल और ऐड करूँगी और उसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डालूँगी। फिर उसमें दो तेज पत्ते डालेंगे हम और जीरे को थोड़ा चटकने देंगे। फिर उसमें मैं आधा छोटा चम्मच देगी मिर्च डालूँगी। इससे हमारी सब्ज़ी का कलर बहुत ही अच्छा आता है। फिर बारीक कटे हुए दो हरी मिर्च डालूँगी। अगर आप बहुत ज़्यादा तीखा नहीं खाते हैं तो ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप ये ना डालें। और उसके बाद इसको थोड़ा सा हम ऐसे भूनेंगे और फिर अपना टमाटर की ग्रेवी जो हमने तैयार करके रखी है उसको डालेंगे और इसको तेल में अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको एक मिनट तक भूनेंगे। और अब इसमें मैं ऐड करूँगी जो मसाले मैंने पानी में भिगो के रखे थे, वो मसाला इसमें अब हम ऐड करेंगे। पानी में मैंने ये सारे मसालों को भिगो के इसलिए रखा था कि सभी मसालों का फ्लेवर उसमें बहुत अच्छे से आ जाता है, इसीलिए मैंने इसको पानी में भिगो के रखा था। 10 से 15 मिनट आप किसी भी सब्ज़ी के लिए ये मसाला तैयार कर सकते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है। ये सब्ज़ी बहुत जल्दी बन जाती है, इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है। बहुत अच्छा कलर आया है सब्ज़ी का, मसाले का। अब इसमें हम अपने शैलो फ्राई किए हुए परवल डालेंगे, फिर आलू भी उसी में ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले में, जिससे कि मसाले के सारे फ्लेवर आलू और परवल के साथ मिक्स हो जाएं। और इसकी ग्रेवी हम अपनी मनपसंद रख सकते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा रसेदार सब्ज़ी खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें थोड़ा ज़्यादा पानी ऐड करें, और अगर आपको बहुत ज़्यादा तरी नहीं चाहिए तो आप थोड़ा पानी ऐड करें। मुझे थोड़ी तरी चाहिए इसलिए मैं इसमें थोड़ा पानी और ऐड करूँगी। ये बहुत ही झटपट बनने वाली सब्ज़ी है और सभी को बहुत पसंद आती है। आप इसको पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, किसी के साथ भी खाकर इसका आनंद ले सकते हैं।
ये व्रत में खाने वाली बिना लहसुन प्याज वाली सब्ज़ी है और इसमें पता भी नहीं लगता कि बिना लहसुन प्याज की इतनी स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है कि खाने वाले सभी आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं रह पाएंगे। अब हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। इसको मैंने दो से तीन मिनट ढककर भी पकाया है। अब इसको मैं एक सर्विंग बोल में निकाल लूँगी और इसकी गार्निशिंग धनिया पत्ती के साथ करूँगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये व्रत में खाने वाली बिना लहसुन प्याज वाली आलू parwal ki sabzi की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसमें हमने बहुत सारे खड़े मसाले डाले थे, इसलिए मैंने थोड़ा सा गर्म मसाला सिर्फ ऊपर से ही डाला है। और प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए।